नमस्कार, द न्यूज़ पथ के साथ मैं नरेंद्र बसंत। लगातार कई पंचायतों के जिला परिषद मुखिया और बीडीसी का इंटरव्यू लेने के बाद आज हम पहुंचे हैं buxar जिला के itarhi प्रखंड के basawankalaa पंचायत गांव में, जहां पर चौथे चरण में मतदान होने हैं। बाकी आपके कैमरे स्क्रीन पर एक शख्स दिखाई दे रहे होंगे, इनका नाम रामदेव सिंह है और इस बार पंचायती चुनाव में मुखिया पद से अपने भाग्य का आजमाइश कर रहे हैं। बाकी वो सारे सवाल जो एक मुखिया प्रत्याशी से होने चाहिए वो करेंगे और ये साहब जो है जवाब देंगे कि वो कौन-कौन से मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर इस बार जो है पंचायत चुनाव में कूदे हैं। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आप कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर आप पंचायती चुनाव में कूदे हैं?
पहला मुद्दा तो विकास है,
हम्म, एक हुआ,
दूसरा मुद्दा अपराध मुक्त,
हम्म, दो,
और तीसरा मुद्दा हम लोगों का मुख्य मुद्दा है, ये भी है शिक्षा।
हम्म,
ये तीनों को लेकर हम चुनाव मैदान में आए हैं।
आप विकास बोल रहे हैं, किस तरीके का विकास करिएगा आप?
विकास तो आप देखे थे कि बीस, बीस साल जो आप रास्ते में देखे, बीस साल जो पंचायती राज अभी तक बीत चुका है और कितना विकास हुआ है। मुख्य चमिला का मार्ग है और कितना मिला तो आप तो देखे, तो इस तरह का नहीं होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
हम लोग तो ये सोच रहे हैं कि जनता की भलाई हो।
हम्म, हम्म, और शिक्षा पर किस तरह से काम करिएगा?
शिक्षा पर हम काम उस तरह से करेंगे कि जितना भी टीचर हैं विद्यालय में वो अपने समय से आए, समय से जाएं और क्लासरूम में अपना ड्यूटी दें, न कि अपना ऑफिस में
हम्म, हम्म, लेकिन ये, ये, लेकिन ये काम तो, अ, ये एजुकेशन डिपार्टमेंट का है और आप एक मुखिया प्रत्याशी हैं, तब फिर कैसे करिएगा? उसके लिए ऑलरेडी से शिक्षा पदाधिकारी हैं।
करेंगे। सुनिए ना, पहले हम जो बात बोल रहे हैं, हमारे पास एगो कमेटी बनेगी और कमेटी के मातहत विद्यालय में शिक्षक यही ना आरोप लगाएगा लोग कि हमसे लोग कमीशन मांग रहे हैं, तो पूरा गांव के लोग जाएंगे, पूरा कमेटी के लोग जाएंगे, तो ये बात तो नहीं कह पाएंगे।
हाँ बिल्कुल बोलिए। हम्म, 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 हम्म,
हम अकेले जाएंगे तो लोग कह देंगे कि रिश्वत के लिए आए थे, लेकिन जो कमेटी बनकर जाएगी तो कमेटी तो उत्साहित रहेगी।
हम्म, हम्म,
कमेटी तो एक व्यक्ति बनेगा नहीं, तो कमेटी को तो आप लक्षणा नहीं लगा सकते हैं।
हम्म,
इसलिए हम इस माध्यम से शिक्षा को सुदृढ़ करेंगे।
हम्म। दर्शकों, अगर हम बात करें तो जब पंचायत में हम प्रवेश किए तो देखे कि, अ, जो नल जल योजना का काम है वो सही ढंग से नहीं हुआ है। वो सारी चीज़ हम दिखाएंगे, रिपोर्टिंग करेंगे और आप यहाँ के जो जिस जहाँ पर हम आए हैं इस गांव का हम ग्राउंड रिपोर्ट दिखाएंगे, दिख-, दिखाएंगे आपको कि किस तरीके से जो वर्तमान मुखिया है इस पंचायत में काम किए हैं कि नहीं। अच्छा, कितने लोग खड़े हैं अभी आपके साथ पंचायती चुनाव मुखिया प्रत्याशी?
अभी तो ग्यारह लोग हैं,
ग्यारह लोग हैं। आप जानते हैं कि मुखिया की सैलरी कितनी मिलती है?
ये तो हमको नहीं पता है भैया।
एक मुखिया की सैलरी होती है ढाई हज़ार।
हम सैलरी के लिए नहीं ना आए हैं, हम काम करने के लिए आए हैं।
सुन लीजिए पहले, बात सुन लीजिए पहले। एक मुखिया की सैलरी होती है ढाई हज़ार, फिर भी ढाई हज़ार के लिए इतने का प्रपंच क्यों रट, लगाया जा रहा है और मारा पीटी हो रही है।
जी।
सबसे बड़ी बात यह है ढाई हज़ार के लिए।
बात तो ठीक। तो जो समाज सेवी है, जिसको समाज के सेवा करने की मानत है, मन में हुलास है, उम्मीद रखा है, वो समाज सेवा करने के लिए आया है।
क्यों? हम्म। हम्म हम्म हम्म
और जो कहीं कहीं मैंने उस तरह के भी लोग आए हैं तो वो अपना सोचेंगे क्या करेंगे,
हम्म किस तरह के लोग?
हैं?
किस तरह के लोग?
अरे उस तरह के लोग भी आए हैं कि जो कहीं मुर्गा बांटेगा, कहीं दारू बांटेगा, कहीं लोग कहीं उस कुछ करेगा तो पैसा आय खर्चा करेगा तो आय अर्जित भी करेगा, उस तरह के भी लोग मैदान में हैं।
हम्म हम्म हम्म। चलिए हम बात करें कि इनको कि एक पंचायत का जो मुखिया का जो प्रत्याशी जो होता है अगर जीत कर जाता है और दावा वादा करता है जिस तरीके से आप कर रहे हैं, इससे पहले भी जो आपके मुखिया रहे हैं और आपके साथ अभी बताया कि बहुत सारे मुखिया खड़े हैं, सेम वही वादा और दावा कर रहे हैं, तो फिर आप पर लोग क्यों विश्वास जीता है कि आप ही को वोट करें?
यहाँ जो वर्तमान में जनता है ये तमाम लोगों को देख रही है कि कौन क्या आचरण रखता है, और पीछे से वर्तमान में जो मुखिया रहा है उसका काम काज भी लोग देखे हैं, और पीछे से और लोग भी हैं, कोई बीडीसी से मुखिया में आया है, कोई और से आया है, कोई फौजी रिटायर आया है, तो उन लोगों को काम काज तो जनता देखी है, और हम भी क्या करते हैं क्या किए हैं समाज में वो भी जनता देखी है, तो अपना अपना फर्क निकाल लेगी।
हम्म। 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 अपना अपना फर्क निकाल लेगी। अच्छा, अ, अ, तीसरा मेरा सवाल ये रहेगा कि अ, चुनाव में जीतने के लिए कई तरह के हथकंडे अपनाए जाते हैं, जैसे कि मुर्गा मीट हो गया, दारू शराब हो गया, कभी आप ऐसा कुछ अपने समर्थकों को दिए हों?
हमारे पास तो पैसा है ही नहीं है तो हम देंगे कहाँ से?
अभी तक कितना खर्च किए हैं आप चुनाव प्रचार के लिए?
हम अभी तक अभी तक साढ़े तीन हज़ार।
ईमानदारी से बोलिएगा। साढ़े तीन हजार।
जी, ये बिल्कुल सच, हम खैबे नहीं करते हैं, ये भी आप पता कर लीजिएगा।
सही बोल रहे हैं? मुर्गा मीट नहीं खिलाए हैं? ठीक है, तो जो आपके साथ रहते हैं समर्थक वो तो खाते हैं ना?
वो कभी कहबे नहीं करेंगे हमसे कि हमको मुर्गा खिलाइए।
हम्म।
हमारा समर्थक एक अलग लोग है, हमारा ग्रुप अलग है, हमारे लोग अलग हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव में तो देखा जा रहा है कि अधिकतर लोग वही लोग विनर हो रहे हैं जो अधिकतर मुर्गा मीट और दारू शराब जो है खिला रहे हैं।
हो ये है भैया, हो रहा है। क्या बोल रहे हैं?
चुनाव मुद्दा में मुर्गा मीट और दारू शराब खिलाने वाले लोग उनका समर्थन ज़्यादा दिख रहा है।
हो ये रहा है, मैंने दारू मुर्गा, सुनिए ना, हम बोल रहे हैं दारू मुर्गा खिलाने वाला खिला रहा है, वो जनता को लुभा रहा है, लेकिन जनता जो मिजाज बना लेगी तो मुर्गवा खाइयो लेगी, दरुआ पियो लेगी, लेकिन वोटवा अपने जगह पर कर लेगी।
हम्म। तो फिर आपको हम्म हम्म। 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 हम्म।
हाँ,
तो उम्मीद है कि जनता ये आपके पंचायत में इस तरह से करेगी।
पूर्ण रूप से एक तिहाई बहुमत हमारे साथ रहेगा, हमको ये उम्मीद है।
दर्शकों, देखा जाता है कि चुनावी से पहले जो है, जैसा कि हम आप लोग को लगातार कई मुखिया और जिला परिषदों का इंटरव्यू दिखाए हैं और वो भी इसी तरीके से वादा और दावा कर रहे हैं, लेकिन चुनाव जीतने के बाद सीधे हो रहा है इसके अपोजिट, मतलब उल्टा हो रहा है। दावा और वादा को भूल जा रहा है और अपने लोगों के बीच जो है चेहरा तक भी नहीं दिखा रहे हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है, चेहरा भी लोग नहीं दिखा रहा है।
सत्य बात है, ये भी सत्य बात है, फील्ड में मिल रहा है।
हम्म, तो अपना आप जिस पंचायत से आप बिलोंग करते हैं, ऐसा लोगों के साथ आप करिएगा नहीं?
हम पीछे भी जनता में रहे, आगे भी जनता में रहेंगे।
हम्म, जनता के लिए है सब कुछ,
सब कुछ जनता के लिए है।
दर्शकों, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि लगातार जो है हम ग्राउंड रिपोर्ट कर रहे हैं और ग्राउंड रिपोर्ट में वो सारे प्रत्याशियों का हम इंटरव्यू दिखा रहे हैं और वादे और दावे भी आपको दिखा रहे हैं। अब हम इनको ये नहीं कहेंगे कि आप इनको वोट करिए, हम ये भी नहीं कहेंगे कि इनको वोट मत करिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि अगर इनके आपको छवि पर, इनके आचरण पर आपको लगता है कि काम करेंगे, तो बिल्कुल उनको वोट भी करिए और सपोर्ट भी करिए। और जो लोग मुर्गा मीट और दारू शराब पर बिक रहे हैं, खासकर इस पंचायत के लोगों को हम बात करें, क्योंकि जिस पंचायत में आए वहाँ के पंचायत के लोगों को थोड़ा सा सजेशन देना ज़रूरी है सर, क्योंकि अगर आप ये समय है चुनावी का, अगर आज आप अपने अधिकार के लिए नहीं लड़िएगा और सही प्रतिनिधि का चुनाव नहीं करिएगा तो फिर पाँच साल आपको मुखिया को कोसने के बजाय आपके हाथों में कुछ भी नहीं रह पाएगा। रह पाएगा अगर सही प्रतिनिधि का नहीं चुनाव करते हैं तो समय पर।
सही प्रतिनिधि का नहीं चुनाव होगा तो पाँच वर्ष जनता मारी जाएगी।
हम्म।
सही प्रतिनिधि जो अगर जनता चुनती है तो अपना काम लेगी, काम कराएगी, करेगी, कान पकड़ करके काम कराएगी।
हम्म। हम्म। बातचीत के क्रम में ये बोले कि आ, हमने विकास के मुद्दे पर हमेशा खड़े उतरेंगे और जब खर्चा की बात किए तो खर्चा बताए कि अभी तीन हज़ार रुपया खर्च है, लेकिन हम आपको बता देते हैं सरकारी आंकड़ा ये है कि एक मुखिया जो है चालीस हज़ार रुपया तक खर्च कर सकता है और एक जिला परिषद परिषद का प्रत्याशी जो है एक लाख रुपया तक खर्च कर सकता है और वार्ड और सरपंच बीस हज़ार रुपया, लेकिन आप अभी तीन हज़ार रुपया मात्र खर्च किए हैं। आप हम्म
नॉमिनेशन खर्च, जो नॉमिनेशन में खर्च हुआ वही हमारा खर्च हुआ।
हम्म और जो आपके साथ समर्थक जाते हैं डीजल पेट्रोल,
डीजल पेट्रोल अपना अपना करते हैं लोग। अभी तक हमारा
सही बात है।
जी हम अपना गाड़ी लेकर आए हैं हम अपने गाड़ी को पेट्रोल डाले हैं अभी आज भी डाले गाड़ी में पेट्रोल।
हम्म
ना हम लोग का नाश्ता पानी का ज़रूरत है ना खाना का ज़रूरत है अपने घर से खाते हैं और पंचायत पूरा भ्रमण करते हैं और शाम को फिर घर आकर अपने खाना खाते हैं।
एक लोग हमारे नॉमिनेशन के।
हम्म
इनको अच्छा आचरण से इनको चेहरा से हम लोग ललचित हैं इसलिए हम लोग उनको समर्थन दे रहे हैं साथ में अपना खर्च लगाकर घूम रहे हैं।
हम्म दोस्तों, जनरली जब आपको बहुत सारे मुखिया का हम इंटरव्यू दिखाए होंगे तो ऐसा समर्थक बहुत कम मिले होंगे जो कहते होंगे कि हम जो है डीजल पेट्रोल जो है खर्च करके अपने से और इनको जिताने की कोशिश में है। लगातार हम आ, अब पंचायत को तो नाम नहीं हम बोलेंगे यहाँ पर, लेकिन वहाँ के लोग बोल रहे हैं, जो भी प्रत्याशी खड़े हैं, कि हमने अपना इतना बीघा खेत बेच दिया और इतने लाख रुपया जो है खर्च कर दिया। लेकिन जो चुनाव आयोग है वैसे लोगों को हिरासत में लेनी चाहिए और उन्हें चुनावी प्रक्रिया से बाहर करनी चाहिए, क्योंकि जो सीमित राशि तय है सरकार की तरफ से उस राशि के मुताबिक खर्च नहीं किए हैं। सर कह रहे हैं, जो कि पंचायती चुनाव में मुखिया प्रत्याशी से खड़े हैं इस बार। पत्नी का नाम क्या है सर आपका?
पत्नी नहीं है मेरी, भवा है, गीता देवी नाम है उसका।
हम्म हम्म तो आपका महिला सीट है।
जी।
तो ये कह रहा है कि हमारे साथ कुछ ऐसा नहीं है, जो भी खर्च हुआ है मौखिक अपना बताए कि तीन हजार रुपया मात्र खर्च किए हैं, वो भी नामांकन करने में।
जी।
और बाकी जो समर्थक हैं, इन सारे समर्थकों तो कैमरा पर्सन थोड़ा सा कैमरा उठा लीजिए। बाकी ये बोल रहे हैं, उनके बातों में कितना दम है, ग्राउंड रिपोर्ट पर जाकर और लोगों से पूछकर हम तो पता कर ही लेंगे कि ये जो मुखिया प्रत्याशी से अपने भाग आजमाइश कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं कि सच बोल रहे हैं। बाकी एक बात और कह रहे हैं कि हम जो है एक भोज भी दिए थे, वो भोज का पैसा कहाँ से आया था सर? अभी आप बोल रहे थे कैमरा आपको
वो जनता के बीच से, जनता जो चंदा अर्जित करके और उस भोज को दी, न कि हम देते हैं।
चंदा दिए, चंदा लेकर आप किए हैं,
जनता का भोज था, जनता अर्जित करके वो भोज दी, हम नहीं दिए।
हम्म
जन, जन, जनता से पैसा नहीं लिया है।
हम्म
और हम लोग जैसे मदद के रूप में अपना अपना माने चावल है आटा है आलू है माने जितना बीजन है वो सब हम लोग मतलब जनता हमारी दी है।
हम्म हम्म हम्म। अब टीएनपी पर आप लोग सुन रहे होंगे। अब देखिए ये कह रहे हैं बुजुर्ग हमारे पिता के समान है और कह रहे हैं कि सब कुछ अपने घर से किए हैं। यह वीडियो जो है वैसे मुखिया प्रत्याशी पर तमाचा है जो चुनाव जीतने के लिए मुर्गा मीट और दारू शराब पर जो है एकदम छिलबिल किए हुए है। दिखाने की जरूरत नहीं है, ऐसा वीडियो आपको हजारों हम दिखा चुके हैं। लेकिन जितने सारे इनके समर्थक हैं मुखिया जी का, ये कह रहे हैं कि हम अपने घर से जो भी लगाना था वो लगाए हैं और पूरा विश्वास है कि विश्वास पर खड़े उतरेंगे और जीतेंगे भी। थोड़ा सा आप खड़े हो जाइए। अच्छा ये बताइए, उम्मीद है कि जीतेंगे मुखिया जी?
हाँ एकदम उम्मीद है।
एकदम उम्मीद है।
कितना परसेंट उम्मीद है?
सौ परसेंट सौ में सौ परसेंट।
सौ परसेंट।
हम्म लेकिन इनके साथ तो बहुत सारे ऐसे प्रतिनिधि हैं, मुखिया प्रत्याशी से ही बात कर लेते हैं, तो वो भी यही वादा कर रहे हैं कि उनके भी समर्थक जय जयकारी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि यही यही जीतेंगे। अब अभी नारा एक बोल रहे हैं, नारा बता दे रहे हैं, कह रहे हैं कि कोई नहीं है, अ, क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में।
अरे कर ये तो सबका जो जी खड़ा है वो तो कर करबे करेगा उनके जो पर, माने प्रति एथू है समर्थक है वे तो नारा लगाइबे करेगा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन हमारे पंचायत में इनसे बढ़िया कोई नहीं है।
आपका नाम क्या है?
अनंत सिंह
आपसे एक हार्ड सवाल है मेरा।
क्या बोलिए?
हार्ड सवाल ये है कि एक मुखिया की सैलरी जो है महज ढाई हजार रुपये होती है, फिर ढाई हजार रुपये के लिए इतना मारा पीटी क्यों?
मारा पीटी लोग नाजायज़ ढंग से करते हैं।
हम्म
हाँ, ये नहीं कि सैलरी के लिए कर रहे हैं।
हम्म नाजायज मन किस तरीके का नाजायज?
हाँ। नाजायज़ की मान लीजिए कि हम जीतेंगे तो लूटेंगे एथू करेंगे ये खातिर।
हम्म हम्म सर जानते हैं एक मुखिया की सैलरी जो ढाई हजार ही होती है, लेकिन उसके लिए इतने मारा पीटी इसलिए होती है ताकि जो भी सरकार के तरफ से जो भी आवंटित होती है और मुखिया जी के फंड में जो भी राशि आती है उसको लूटें और जनता को भरमाएं। क्योंकि न सिर्फ जनता जो है वोट देने का अधिकार ही है जनता को, जिस संविधान के मुताबिक आर्टिकल जो है छब्बीस जिसको बोलते हैं, अगर जनता को वोट देने का अधिकार है तो आर्टिकल मतलब वही संविधान के उन्नीस ए के अंतर्गत ये अधिकार देता है जनता को कि कोई भी प्रतिनिधि हो, चाहे मुखिया जी हो, जिला परिषद ही क्यों ना हो, उनके जबड़े में अपने हाथ को डाल कर ये सवाल पूछे कि आप जो है काम काहे नहीं किए हैं। लेकिन उससे पहले जितने सारे जनता है उनको शिक्षित होना पड़ेगा और शिक्षित होइएगा तभी जो है अपने जनप्रतिनिधि से सवाल करिएगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये मालूम नहीं है कि गांव में जो सामुदायिक भवन है, जो पंचायत भवन है, उसको मरम्मत के लिए हर एक छः महीने पर लाखों करोड़ों रुपए आते हैं। हमको जनता को मालूम ही नहीं है कि जो सड़क के किनारे कैबिन है उसमें भी जो है हर एक छः महीने पर लाखों रुपए आते हैं पौधा लगाने के लिए। जनता को मालूम ही नहीं है कि कुआं के सफाई के लिए भी हर एक छः महीने पर लाखों रुपए सरकार के तरफ से आवंटित होते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि लोग इस चीज़ को जानते नहीं हैं और सवाल पूछते नहीं हैं मुखिया प्रत्याशी से, और मुखिया जो है यहीं से लोगों को जो है ठगना और लूटना शुरू करता है। सही बोले कि झूठ?
बात सही है।
बिल्कुल सत्य बोल रहे हैं।
सही है।
आप ऐसा नहीं करेंगे?
जब तक आप कमेटी का गठन नहीं कीजिएगा या अकेले मुखिया बन करके काम कीजिएगा तो अकेले तो मनमानी चलबे करेगा।
हम्म हम्म।
और हर जगह कमेटी का गठन कीजिएगा, कमेटी के बीच से जो फॉलो होगा उसमें कैसे आप लूट लीजिएगा।
हम्म
तो हम पहले बोले कि हम कमेटी का गठन करेंगे और कमेटी के मातहत काम होगी हमारी, न कि हमारे मातहत काम होगा।
हम्म हम्म हम्म। बाकी यही करेंगे, यही कहेंगे कि मुखिया को पाँच साल कोसने के बजाय ये वही समय है जब आप अपने मुखिया का एक सही प्रतिनिधि का चुनाव करें ताकि आप पाँच साल कोसन से बच जाएं मुखिया को। और बाकी जो प्रत्याशी हैं, अगर आपको लगता है, अगर इस पंचायत से आप वीडियो देख रहे हैं और ये basawankalaa पंचायत है तो इनको वोट भी करें और सपोर्ट भी करें, क्योंकि एक मुखिया बदलेगा तभी तो गांव बदलेगा, और गांव बदलेगा तो राज्य बदलेगा, और राज्य बदलेगा तो देश बदलेगा।
देश बदलेगा।
इसलिए देश सर्वोपरि है।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जय हिंद, जय भारत।